हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और दोबारा मैं आपका वेलकम करता हूँ आपके ही टेक्निकल चैनल technicalpoint पे। दोस्तों, Asus ZenFone Max Pro M1 में Android Pie के अपडेट आने के बाद काफ़ी लोगों को वॉल्यूम की प्रॉब्लम आ रही है। इसे किस तरीके से क्लियर करना आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने उसमें शो किया था कि किस तरीके से हम हमारे सिस्टम की Asus ZenFone Max Pro M1 के डिवाइस की जो वॉल्यूम होती है उसको बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप, आप जो है वो ट्राई कर सकते हैं। एक्चुअल में ये ट्रिक जो है ये हर किसी के लिए काम नहीं करेगी, लेकिन काफ़ी लोगों काफ़ी लोगों ने इसे किया है और इस प्रॉब्लम को क्लियर किया है, यानी सिस्टम की जो वॉल्यूम है इसे जो है वो इंक्रीज़ किया है इस ट्रिक के ज़रिए। तो दोस्तों, आज मैं आपसे ये शेयर करने जा रहा हूँ। तो चलिए हम बढ़ते हैं यहाँ पर किस तरीके से इसे करना है। दोस्तों, यहाँ पर दो एप्लीकेशंस है जिन जिनके डेटा को हमें जो है वो क्लियर करना होता है, यानी हमारा जो मोबाइल है इसके एक लॉग, जो लॉग फाइल्स होती हैं इसे इसके डेटा को, टेम्पररी फाइल को हमें रिमूव करना है और हमारे डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन के एप्लीकेशन को के डेटा को भी हमें क्लियर करना है, ताकि हमारा जो लॉग्स हैं और जितने भी हमारे कॉन्फ़िगरेशन है यानी Settings है ये डिफ़ॉल्ट सेट हो जाए। और दोस्तों, यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि इस तरीके से करने के बाद जो आपकी प्रॉब्लम क्लियर हो जाएंगी। तो दोस्तों, इसे किस तरीके से करना है, तो सबसे पहले हमें हमारे मोबाइल की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद जो है आपको आना है ऐप्स एंड नोटिफिकेशन में, और उसके बाद यहाँ से आपको दो ऐप्स जो है वो फाइंड आउट करने हैं, जिसमें से पहला जो ऐप है वो है डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन। देखिए यहाँ पर ऐप्स के अंदर ऑल ऐप्स में जब हम आएंगे तो यहाँ पर सारे ही ऐप्स जो है वो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में यहाँ पर हमें नज़र आते हैं। तो आप जो है वो डी से सर्च कीजिए, पहला ही यहाँ पर हमें जो डिवाइस कॉन्फ़िगरेशन जो वो नज़र आ रहा है इसे हमें टैप करना है। टैप करने के बाद स्टोरेज में आना है और यहाँ पर आपको इसको क्लियर स्टोरेज कर लेना है। हालांकि क्लियर कैच और स्टोरेज दोनों हमें करना होता है, लेकिन अगर आप क्लियर स्टोरेज करोगे तो कैश फाइल भी ऑटोमेटिक इरेज हो जाती हैं। ये इस, ये एक एप्लीकेशन का डेटा हमें क्लियर करना है और दूसरा एप्लीकेशन फिर से आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है जो है पफ डंप। देखिए कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर जो फ़ोन के ऊपर है तो इसे हमें टैप करके ऑन करना है, इसमें भी स्टोरेज में जाना है, क्लियर स्टोरेज करके ओके कर देना है। इतना करने के बाद जो है आपको फ़ौरन बगैर किसी एक्टिविटी के किए आपको आपके फ़ोन को रिस्टार्ट करना है। दोस्तों, ये चीज़ को ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। यानी आपको ये इस तरीके का जो मैंने आपको ट्रिक बताया है ये यूज़ करने के बाद आपको फ़ोन को फ़ौरन रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद जो है आपकी प्रॉब्लम जो है वो काफ़ी चांसेस हैं कि ये रिमूव हो जाए। दोस्तों, मैं इस ट्रिक के ऊपर हंड्रेड परसेंट श्योर तो नहीं हूँ क्योंकि मैंने इसे यूज़ करके प्रैक्टिकली नहीं देखा है। काफ़ी लोगों ने जो है वो इस ट्रिक को यूज़ किया है और उनकी वॉल्यूम की प्रॉब्लम क्लियर हुई है। तो आप इस ट्रिक को करके देखिए, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो कुछ ना कुछ तो हमें जब वो ट्रिक तो यूज़ करना ही होता है ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो आप भी, आपको भी अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसे यूज़ करके देखिए। इन केस फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम क्लियर नहीं होती है तो आप कमेंट कीजिए।
और दूसरा है एक्स्ट्रा वॉल्यूम बूस्टर, जो ऊपर की तरफ जो जिस पे मैक्स लिखा हुआ है, तो यहाँ पर इसे हम ऑन करेंगे। ये दोनों एप्लीकेशन जो है ये फ्री वाले हैं जिसमें एड्स जो है वो आ सकती है आपको। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर इसे सिर्फ सिंपली रिमूव कर देना है क्योंकि एक ही बार हमें सेट करना होता है, बार बार इन एप्लीकेशन को तो हमें खोलना नहीं है। तो देखिए यहाँ पर ये भी सिंपल सा है, चाहे तो आप यहाँ से भी इसके वॉल्यूम को इंक्रीज सकते, जो, जो बटन दिया हुआ है यहाँ पर, तो इस तरीके से इसे कंट्रोल कर सकते हैं, चाहे तो सिस्टम की आवाज़ को म्यूट कर सकते हैं, चाहे तो कोई परसेंट पे सेट कर सकते हैं। तो ये तो एक ही बार हमें करना होता है। हंड्रेड परसेंट तो नॉर्मल हमारा साउंड होता है, बट इनकेस इसे आप और बूस्ट करना चाहो तो one twenty five, one fifty, one seventy five और मैक्स मतलब टू हंड्रेड। तो ये वॉल्यूम के जो परसेंटेज हमें नीचे दिए हैं तो वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। बट जो है जैसे बताया मैंने पहले भी कि इसे मैक्सिमम आप ना ही यूज़ करें तो बेहतर है, क्योंकि इसमें स्पीकर ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो मैक्सिमम आप वन फिफ्टी परसेंट तक ही इसे इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि यहाँ तक कि जो क्वालिटी हमें कम हो रही है अपडेट आने के बाद, तो ये यहीं पर मतलब इन्हें इसका कवरेज हो जाता है, मतलब ये अच्छे से फुलफिल कर देती है हमारी नीड को। तो इसके लिए इसे मैक्सिमम इस्तेमाल ना करें तो ये हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा।